Hello guys, I am Ricky and you're most welcome to our YouTube channel Nirmala nirwan classes. As you know today is Sunday and in the segment of Sunday I have come with a good story for you. तो आज भी एक बेहतरीन कहानी लेकर आपके सामने उपस्थित हुए हैं और कहानी बेहतरीन है। तो चलिए, जैसा कि हर संडे हम आपके सामने एक स्टोरी लेकर आते हैं, तो चलिए आज की कहानी का भी आगाज करते हैं और शुरू करते हैं, कहानी स्टार्ट करते हैं। स्टोरी एक रियल इवेंट है और जैसा कि आप लोग जानते हैं कि 1945 में द्वितीय विश्व युद्ध हुआ, जिसमें कि अमेरिका और जापान के बीच युद्ध को आपने अच्छे से जाना, मित्र राष्ट्र और धुरी राष्ट्र के बीच जो युद्ध हुआ उसको हम लोग जानते ही हैं। तो इसी द्रव्य, इसी के अंतराल की एक कहानी है जिसमें कि आज स्टोरी है अमेरिका के राष्ट्रपति रूजवेल्ट की। रूजवेल्ट अमेरिका के चार बार राष्ट्रपति बने, जो जबकि अमेरिका के संविधान में दो ही बार राष्ट्रपति बनना होता है, लेकिन रूजवेल्ट जैसा शख्स अमेरिका का चार बार राष्ट्रपति बना। उसी दरमियान एक घटना है कि जापान अपने आप में बहुत बड़ी शक्ति हुआ करती थी और वह जो है बाकी देशों को कभी नहीं चाहती थी कि वो जापान से आगे निकले। इसी क्रम में एक बार जापान और अमेरिका में टक्कर हो गई। बहुत ही मतलब कि ऐसा कहा जाए कि एक ऐसी लड़ाई जिसमें कि दोनों में से कोई कम नहीं था, जहां तहां अमेरिका ही कम पड़ रहा था। एक ऐसी, अगर आप इतिहास देखेंगे, वैश्विक इतिहास, उसमें आपको मिलेगा जापान की जो पुरानी पावर थी वो बहुत ज़्यादा थी। इससे क्या हुआ, धीरे धीरे अमेरिका को भी खटकने लगा और वह जापान को भी अमेरिका खटकने लगा। और इसी दरमियान एक बार जापान के सैनिकों ने मूड बनाया और जो हमला, जो विश्व युद्ध तो चल ही रहा था, उन्होंने पर्ल हार्बर पर, जो अमेरिका की एक बहुत बड़ी बंदरगाह थी, उसको तहस नहस कर दिया, अर्थात वहां पर जो है बमबारी कर दी और वो फाइटर प्लेन से किया गया। इसमें एक रीजन दिखाया जाता है कि फाइटर प्लेन उस समय सिर्फ जापान के पास था, नहीं, फाइटर प्लेन था बाकी कंट्री के पास भी, अमेरिका के पास भी था, लेकिन जापान की टेक्नोलॉजी बहुत डेवलप थी। वो यहाँ से जा करके बमबारी करके वापस लौटने में भी सक्षम था, जबकि अमेरिका के पास जो फाइटर प्लेन थी उसमें कुछ त्रुटि थी या उसमें कुछ काम कमियां थी, ऐसा समझें, वह चीज़ उसके साथ वैसी नहीं थी। इसलिए जापान इसका फ़ायदा उठा करके वो जो है इसके पर्ल हार्बर को तहस नहस कर दिया। और उस समय अमेरिका के राष्ट्रपति रूजवेल्ट थे। ये घटना रूजवेल्ट को बहुत ही वैश्विक स्तर पर अमेरिका को बहुत ज़्यादा तोड़ कर रख दिया। अमेरिका जो अपने आप में शक्ति हुआ करती थी वह अपने आप में बहुत पंगु महसूस करने लगी कि एक कंट्री छोटी सी आती है और उसको, उसके बंदरगाह को बर्बाद करके चली जाती है और रूजवेल्ट जैसा राष्ट्रपति कुछ नहीं कर पाता। ये रूजवेल्ट को बार बार अंदर से कचोटने लगी। रूजवेल्ट को लगा अगर इस, इस, इस तरह अगर मेरी स्थिति रही तो अमेरिका, जो आज अमेरिका है, अगर वह उतने आसानी से उन चीज़ों को सह लेता तो आज अमेरिका वो जो छवि नहीं होती जो आज हम लोग उसको देखते हैं। रूजवेल्ट ने इमरजेंसी मीटिंग बुलाई और जितने भी सैन्य दल थे, खासकर एयरफोर्स के जवानों को बुलाया और उन सबको छह घंटे तक भाषण दिया। मतलब सारे सेनाओं के जो चीफ जो चीफ थे उन सबको बुला करके उन्होंने छह घंटे तक इस इस मुद्दे पर बात की कि इसका बदला हमको लेना है किसी भी सूरत पर। जापान जो किया है यह उचित नहीं किया है, यह जो पर्ल हार्बर को हार्बर को बर्बाद किया है ये सही नहीं है और इसका बदला हमको लेना है। उन्होंने छह घंटे तक कंटिन्यू इस इस विषय पर बोलता रहा और कंटिन्यू सिर्फ़ बदले की बात की, क्योंकि यह सच में अपने आप में वह गलत भी था, जापान को तुरंत हमला नहीं करना चाहिए था। और उस छह घंटे के बाद भी जो डिसीज़न मिला उनके आर्मी द्वारा, वह यही था कि यह संभव नहीं है। जापान बहुत शक्तिशाली देश है और उससे यह अगर आप कोई भी दूसरा कदम उठाते हैं तो वह पॉसिबल नहीं होगा। अर्थात उसके आर्मी इसमें पीछे हट रहे थे और रूजवेल्ट बार बार चाहते थे कि एक बार भी ये आर्मी हाँ कर दे, लेकिन वो हो नहीं पा रहा था। लास्ट में रूजवेल्ट जो थे वो 21 वर्ष की अवस्था में वो पोलियोग्रस्त हो गए थे और उनका जो एक साइड था वो बॉडी पार्ट उतने अच्छे से बायां लेफ़्ट पैर वगैरह काम नहीं करता था, तो उनको चलने फिरने में परेशानी थी, वो उठ के चल नहीं पा नहीं सकते थे। लेकिन जब छः घंटे तक कंटिन्यू जब प्रभावित भाषण हुआ, उसके बाद इतनी शक्ति उन्होंने अपने मस्तिष्क पर डाली कि वो खड़ा हो गया, अपने चेयर पर से खड़ा हो गया। और यह देख करके जो वहाँ का जितना भी आर्मी था, एयरफोर्स था, वो दंग रह गए कि रूजवेल्ट खड़ा कैसे हो गया। उनको ये बात की बड़े आश्चर्य थी, जो आदमी चालीस साल तक नहीं चल पा रहा है, नहीं चलने में असक्षम है, वह मतलब कि इस तरह कैसे खड़ा हो सकता है। उन्होंने देखा और सीधा कर दिया, हाँ हो सकता है, मतलब आप बैठ जाओ, ये हो सकता है। वो रूजवेल्ट के से इतने प्रभावित हो गए कि उनको ये यकीन अब, चूँकि अब देखिए यहाँ पर बड़ी बड़ी रोमांचक बात है कि जो आदमी चालीस साल तक नहीं चल पाया है वह कैसे खड़ा हो सकता है और कैसे बोल सकता है। यह बात वहाँ के लोगों को बड़ा आश्चर्य लगा कि इतना अपने आप में कमांड कि जो बीमारी से ग्रस्त है, पोलियो से ग्रस्त है, उसके बावजूद भी वो खड़ा हो सकता है, जो कि आज तक चालीस साल तक चल नहीं पाया, बोल नहीं पाया, खड़ा नहीं हो पाया, वो कैसे खड़ा हो गया। ये ये देख करके उसके आर्मी ने कह दिया कि आप बैठ जाओ, हाँ ये हो सकता है, हम इसका बदला लेंगे जापान से। और उन्होंने उसका बदला भी लिया। और बदला क्या लिया यह तो आपको मालूम ही होगा। 6 अगस्त 1945 का जो आप इतिहास देखते होंगे, उसके इतिहास के पन्नों में जो अमेरिका ने जापान पर छाप दी है, वह आज तक आप वह इतिहास उसको मतलब चिल्ला चिल्ला कर दोहरा रहा है और वो अमेरिका की एक छवि को दिखाता है कि किसी भी सूरत पर अगर गलत हुआ है तो उसका बदला लेंगे। और यह अगर आप देखें तो इसकी जो मूल जो नींव थी वो रूजवेल्ट की भावनाओं से थी कि अगर उसने गलत किया है तो उसका बदला हम लेंगे, और बदला लिया, और इतना खतरनाक लिया कि आज मानवता भी शर्मसार है। वह चूँकि जापान और दूसरा कोई उपाय भी नहीं था उसके काबू करने की, और जहां था हिरोशिमा और नागासाकी पर जो जो 6 अगस्त को बम गिराया गया, वो इतना तहलका, इतना धूम मचाया कि वो आज तक अगर वो नहीं होता तो द्वितीय विश्व युद्ध का अंत भी इतना आसानी से नहीं होता। उस बम गिराने में, उस अटैक में द्वितीय विश्व युद्ध का अंत भी था।
और तब अमेरिका की जो छवि बनी वह ऐसा। हम किसी भी इस इस तरह की गतिविधि को समर्थन नहीं दे रहे हैं, लेकिन कहानी का जो मैसेज है वह ये है कि अगर यदि आप पूरी उत्साह के साथ, पूरी एनर्जी के साथ किसी काम के पीछे पड़ते हैं, तभी वह जो है एक एक देखिए, एक नॉर्मल आयाम जो एवरेज तक उठना होता है वह नॉर्मली सोच से भी उठता है। लेकिन जब आप कुछ क्रांतिकारी परिवर्तन चाहते हैं तो उसके लिए क्रांतिकारी सोच भी चाहिए और क्रांतिकारी ताकत भी चाहिए। अब जो आदमी एक तरफ पोलियो से ग्रसित है, वह कैसे, जो 40 साल से 60 साल से चला नहीं है, वह कैसे खड़ा हो सकता है? तो यह कुछ नहीं, उसकी जो मस्तिष्क में वो गति दी गई, इतना ज़्यादा गति दी गई कि उसकी जो नर्वस सिस्टम थी वो एक्टिव हो गई, जो अनएक्टिव सेल थी वह भी एक्टिव हो गई और उस, उसके बदौलत वो खड़ा हो गया। जब वो ऐसा कर सकता है तो उसकी आर्मी को यह देखकर शर्मसार हुई कि जब ये आदमी 40 साल जो चल चल नहीं सका, खड़ा नहीं हो सका, वह जब अपने पोजीशन पर खड़ा हो सकता है, इतनी ताकत है उसके मस्तिष्क में, इस ब्रेन में इतनी क्षमता होती है, तो फिर क्यों ना हम इसका बदला जापान से ले सकते हैं। और उन्होंने उसका बदला भी लिया। तो कहानी का मैसेज भी आपको समझ में आ गया होगा क्या होगा। और यहीं हम अपनी कहानी को एंड करते हैं। और बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत शुक्रिया, आप लोग हमें देखते हैं और हमारा जो है आपसे ये हर सप्ताह में एक बार मुलाकात होती ही है। तो कहानी को यही एंड करते हैं। कैसा लगा कहानी बताइए कमेंट बॉक्स में। Thank you.